विकार के आधार पर। अब हम शब्दों का वर्गीकरण विकार के आधार पर पढ़ेंगे। वाक्यों में प्रयुक्त होने पर शब्द कोई ना कोई व्याकरणिक प्रकार्य करने लगते हैं। कोई शब्द कर्ता का काम करता है तो कोई कर्म का, कोई क्रिया का काम करता है तो कोई विशेषण का। वाक्य में प्रयुक्त होने पर कुछ शब्दों के रूप में परिवर्तन आता है और कुछ अपने मूल रूप में बने रहते हैं। इसी दृष्टि से शब्दों को दो भागों में बांटा गया है, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द, विकार के आधार पर शब्द का पहला भेद विकारी शब्द। जो शब्द लिंग, वचन, कारक और काल आदि के कारण, लिंग, वचन, कारक और काल आदि के कारण परिवर्तित हो जाते हैं या प्रभावित हो जाते हैं, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। जैसे काला, लड़का, वह। विकारी शब्दों के चार भेद माने गए हैं। व्याकरण में चार भेद माने गए हैं विकारी शब्दों के: संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, क्योंकि ये लिंग, वचन और कारक के कारण अपना रूप परिवर्तित कर लेते हैं। अविकारी शब्द, जिन शब्दों का रूप कभी नहीं बदलता, सदा एक समान रहता है, अर्थात जो शब्द लिंग, वचन, कारक और काल आदि के कारण अपना रूप परिवर्तित नहीं करते, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। इन अविकारी शब्दों को हिंदी व्याकरण में अव्यय भी कहा जाता है, जैसे अचानक, इधर, अभी, सामने, अरे आदि। अविकारी शब्द हिंदी व्याकरण में पांच माने गए हैं: संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, क्रिया विशेषण, विस्मयादि बोधक और निपात। दोबारा देखिए, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात।